नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आप सबका स्वागत करता हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो पर। चूंकि मतदान से पूर्व छद्म मतदान, जिसको हम लोग mock poll बोलते हैं, कराना बहुत ही अनिवार्य है और इसमें कितने वोट कराने हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस छोटे से वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा। हो सकता है आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल को भी टच कर दीजिएगा। चलिए, यहाँ पर जो नियम दिख रहा है इसको हम बहुत ही बारीकी से पढ़ते हैं और आपको समझाते हैं कि आपको कितने मिनिमम वोट डालने होंगे, है ना, प्रत्येक प्रत्याशी को। ध्यान से देखिएगा, प्रत्येक मशीन में मतदान प्रारंभ होने से पूर्व छद्म मतदान अर्थात mock poll कराना अनिवार्य होता है। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार वास्तविक मतदान प्रारंभ होने से पहले ईवीएम से कम से कम 50 मत अंकित किए जाएंगे। 50 से अधिक मतों के डालने पर आपको कोई प्रतिबंध नहीं होगा, लेकिन आपको याद रखना है अगर आपके पास प्रत्याशी अधिक है तो आपको न्यूनतम 50 जो मत है अनिवार्य रूप से डालने होंगे, लेकिन वो भी किस गुणक में डालना है वो भी इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। ध्यान दीजिएगा, आप इस पीडीएफ का पीडीएफ को पढ़ के बहुत आसानी से समझ भी सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा, तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही छोटे से वीडियो में समझाने वाला हूं। इसके साथ प्रत्येक बटन जो है, प्रत्येक मतांकन बटन को बराबर संख्या में दबाना अनिवार्य है, ठीक है, अर्थात सभी प्रत्याशी को बराबर वोट देना है। मतलब यहाँ पर देख सकते हैं, ध्यान रहे कि ध्यान रहे कि ये जो शर्तें हैं वो क्या क्या करना है वो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है। इसके साथ ही यह भी आपको ध्यान रखना है कि छद्म मतदान के बाद परिणाम देखा जाना भी है और मशीन प्रत्येक अभ्यर्थी को मिले मत दर्शाएगा, अर्थात मशीन में प्रत्येक अभ्यर्थी को कितना वोट मिला है, हालांकि आप उस, उसको बराबर वोट दिए हैं, वोट बराबर मतदान ही किए हैं तो बराबर ही दिखाएगा, तो उसको आपको क्या करना होगा, क्लियर करना होगा। उसके बाद आपको पूरा डाटा क्लियर करना होगा। क्लियर करने के बाद एक बार फिर से सभी अभ्यर्थियों को आपको क्या करना होगा, शून्य मत दिखाना होगा। प्रत्येक अभ्यर्थी को मतदान जो है शून्य दिखना चाहिए। इससे बहुत अधिक समय लगता है, इसलिए याद रखिएगा यदि आपके पास प्रत्याशियों की संख्या कम है तो आपको क्या करना है, न्यूनतम 50 जो मतदान है वो कराने हैं। अगर आपके पास प्रत्याशियों की संख्या अधिक है तो किस गुणक में आपको मतदान कराना है वो आगे मैं आपको स्लाइड में बता रहा हूं। उससे पहले यहाँ पर कुछ जो नियम लिखा है उसको आपको ध्यान से देख लेना है। जैसे सबसे अच्छा तरीका यह होगा कि एक बेहतर तरीके से अगर आपको मतदान कराना है, मॉक mock poll कराना है, तो आपको क्या करना है, पीठासीन अधिकारी को चाहिए कि वो जो है टोटल अभ्यर्थियों की संख्या और नोटा को गिन करके, मतलब टोटल नोटा सहित आपको कुल गिन लेना है और उसको एक निश्चित संख्या से गुना करते जाएंगे, जिससे न्यूनतम संख्या 50 या 50 से अधिक हो सकता है, लेकिन 50 से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार आपको वो गुणनखंड निकाल लेना होगा। अब देखिए उदाहरण के लिए यहाँ पर उदाहरण के आधार पर बहुत आसानी से समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो संख्या दिख रहा है उदाहरण के लिए किसी निर्वाचन क्षेत्र में कुल आठ अभ्यर्थी है, ध्यान दीजिएगा, अभ्यर्थियों की संख्या यदि आठ है, आपको क्या करना है, ये जो अभ्यर्थी है, ध्यान दीजिएगा, अभ्यर्थियों की संख्या मान लिया जाए आपको क्या है, अभ्यर्थियों की संख्या आठ है, लेकिन उसमें आपको नोटा को भी जोड़ना होगा, तो टोटल उनको जोड़ करके हमारे पास कुल कितने हो गए, नौ हो गए। अर्थात आपको कुल नौ मानना है और इन नौ अभ्यर्थियों को नोटा करके, भाई नोटा को भी हमने गिना हुआ है, इसके आधार पर आपको कुल कितने मत देने होंगे। तो याद रखिएगा आपके पास प्रत्याशियों की संख्या अब नौ है नोटा को मिलाकर, और आपको न्यूनतम पचास मतदान करने होंगे। तो आपको क्या करना है, नौ को किससे गुना करें, अगर हम पाँच से गुना करते हैं तो हमारा उत्तर आता है पैंतालीस, जबकि हमें मतदान करने हैं कितने, पचास। अर्थात हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमें करना होगा नौ गुणित छः, अर्थात नौ छः का चौवन। तो आपको न्यूनतम पचास करना था, लेकिन हम प्रत्येक जो प्रत्याशी है उसको हम छः मतदान करेंगे, तो टोटल हमें कितने मतदान करने पड़ रहे हैं, 54। तो आपको इस प्रकार 54 मतदान करने होंगे। और ये भी याद रखना है कि प्रत्येक जो प्रत्याशी है उसको आपको बराबर मतदान करने होंगे। ये तो हो गया पहला उदाहरण। इसी के आधार पर और बहुत सारे उदाहरण के माध्यम से हम आपको समझा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा कि प्रत्येक इस प्रकार अगर आपके पास नौ प्रत्याशी हो तो आपको प्रत्येक प्रत्याशी को छः छः वोट देने होंगे, मतलब उसके बटन को छह बार आपको दबाने होंगे। जैसे यहाँ पर रायपुर जिले के अलग-अलग बूथों के लिए, अलग-अलग विधानसभा के लिए अलग-अलग यहाँ पर संख्या दिया हुआ है। अब इसको आप बहुत बारीकी से समझ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे अगर हम बलौदा बाजार की बात करते हैं तो बलौदा बाजार के लिए यहाँ पर देखिए प्रत्याशियों की संख्या कितनी है, बारह है। अब हमें क्या करना है, न्यूनतम पचास करना है। अगर हम बारह को ध्यान दीजिएगा, बारह को हम गुना करते हैं चार से तो हमारे पास आता है बारह चौक अड़तालीस, जो कि पचास से कम है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, ध्यान से देखते जाइएगा। अगर पैंतालीस में बलौदा बाजार वाला में बारह प्रत्याशी है तो बारह गुणित चार नहीं करेंगे, याद रखिए नोटा सहित है, बारह गुणित आपको क्या करना है, पाँच करेंगे, तो बारह पंचे साठ, क्योंकि न्यूनतम आपको कितने वोट करने हैं, पचास करने थे, लेकिन पचास जब अगर हम करेंगे तो प्रत्येक मत, प्रत्येक प्रत्याशी को बराबर वोट नहीं मिलेंगे, इसलिए आपको गुणक में करना होगा। बारह प्रत्याशी है तो बारह पंच साठ, अर्थात आपको टोटल कितना करना होगा, साठ मतदान करने होंगे, जिसमें प्रत्येक प्रत्याशी को यहाँ पर देखिए पाँच मतदान मिलेंगे, पर, पाँच वोट मिलेंगे। ये तो हो गया उदाहरण। इसी प्रकार आपके पास यहाँ पर देखिए बहुत सारे उदाहरण दिए हुए हैं। अगर मान लिया जाए किसी क्षेत्र में, जैसे उनचास में देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए ये उनचास रायपुर पश्चिम में अगर सत्यासी प्रत्याशी, सॉरी सत्ताईस प्रत्याशी है, आप याद रखिएगा सत्ताईस प्रत्याशी है, तो प्रत्येक प्रत्याशी को हमको तो पता है कि न्यूनतम पचास मतदान करने हैं, उससे कम नहीं होने चाहिए, टोटल की बात कर रहे हैं। तो हमारे पास प्रत्याशियों की संख्या सत्ताईस है, तो सत्ताईस को यदि हम दो से गुना करते हैं, ठीक है, तो सत्ताईस दूनी कितना हो रहा है, चौवन हो रहा है, जो कि पचास से अधिक है, है ना, पचास से जस्ट अधिक है। तो हमें क्या करना होगा, प्रत्येक प्रत्याशी को दो वोट करने होंगे, ठीक है, याद रखिएगा ये नोटा सहित है। तो इस प्रकार आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए और भी उदाहरण दिए हुए, जैसे यहाँ पर आरंग की बात करते हैं, ये पूरा अन्य जिलों के लिए पूरा आप इसका निकाल सकते हैं। यहाँ पर एक उदाहरण के लिए बताया जा रहा है, याद रखिएगा आपको यहाँ पर जो प्रत्याशियों की जो संख्या दिया हुआ है ना, आपको प्रत्याशियों की संख्या के आधार पर ही ये सब क्या करना होगा, आ, काम करना होगा। आपके विधानसभा में आपके बूथ में कुल कितने प्रत्याशी है, इसको आपको ध्यान से देख लेना है और उस प्रत्याशियों की संख्या के आधार पर ही यहाँ पर देखिए, मान लिया जाए हमें यहाँ पर आरंग में बारह प्रत्याशी है, तो उन बारह प्रत्याशियों को आपको कितने वोट देने होंगे, प्रत्येक प्रत्याशी को देने होंगे पाँच, तो बारह पंचे साठ, कुल मतदान कितने होंगे, साठ होंगे, जिसमें प्रत्येक प्रत्याशी को आपको पाँच मतदान करने होंगे, पाँच वोट करने होंगे। तो निश्चित रूप से अब यहाँ पर देखिए आपको अपने संख्या के आधार पर याद रखिएगा, यहाँ पर संख्या जो दिया है वो जरूरी नहीं है, हो सकता है आप जिस मतदान में जाएं यहाँ पर जो संख्या नहीं दिया गया है, मान लीजिए किसी में तेरह प्रत्याशी है तो आपको तेरह को इस प्रकार गुणा कर लेना है कि वो संख्या जो है पचास आए या तो पचास से अधिक, पचास से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तेरह चौक बावन, अर्थात अगर तेरह प्रत्याशी होगा किसी मतदान केंद्र में तो आपको क्या करना है, प्रत्येक मतदाता, प्रत्येक प्रत्याशी को आपको चार मतदान करने होंगे। तो निश्चित रूप से अब आपको आसानी से समझ आ गया होगा कि हमें कितने प्रत्याशी दिए हैं, उसके आधार पे आपको किसी निश्चित संख्या से गुना करना है और वो संख्या 50 से जस्ट अधिक होना चाहिए। 50 से जस्ट अधिक मतलब 50 के करीब होना चाहिए, और वो 50 से अधिक हो या 50 होगा तो भी चलेगा, ठीक है। तो निश्चित रूप से अब आपको आसानी से समझ आ गया होगा। तो आपको प्रत्याशियों के आधार पर आपको क्या करना है, ये करना है। अब यहाँ पर देखिए mock poll टेबल दिया हुआ है, पूरा संख्या के आधार पर दिया हुआ है। अगर आपके मतदान केंद्र में कितने प्रत्याशी हैं, उदाहरण के लिए सभी की संख्या दिया हुआ है। जैसे यहाँ पर देखिए अगर कैंडिडेट तीन है, चार है, पाँच है, आठ है, नौ है, दस है, ग्यारह है, मान लीजिए यहाँ पर ग्यारह दिख रहा है। अगर ग्यारह प्रत्याशी है तो आपको क्या करना है, प्रत्येक प्रत्याशी को पांच मत देने होंगे, ठीक है, प्रत्येक प्रत्याशी को। उसके बाद टोटल कितने हो जाएंगे, पचपन। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए कोई भी अगर टोटल सत्रह प्रत्याशी है तो सत्रह या इक्यावन, मतलब प्रत्येक प्रत्याशी आपको प्रत्याशी को तीन मतदान आपके करने होंगे।
टोटल हो जाएगा इक्यावन। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए बहुत सारे उदाहरण दिए हुए हैं। अगर 25 है तो 25 दूनी 50, यहाँ पर प्रत्येक मतदाता, प्रत्येक प्रत्याशी को आपको दो वोट देने होंगे, टोटल कितने हो जाएंगे 50। तो इसी प्रकार मान लीजिए आपके पास 30 प्रत्याशी है तो 30 दूनी 60 होता है, तो आपको 60 वोट करने होंगे mock poll के रूप में टोटल। तो प्रत्येक प्रत्याशी को कितने वोट देने होंगे, दो वोट देने होंगे। तो यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से मैंने समझाने का प्रयास किया है और ये बहुत ही आसान है। तो निश्चित रूप से इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, mock poll के बाद आपको सीआरसी करना अनिवार्य है। तो निश्चित रूप से यह वीडियो बहुत ही छोटा सा लेकिन बहुत ही उपयोगी है, तो इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।